हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Bollywood gupshup और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। Bollywood gupshup में आज क्या कुछ है खास, चलिए डालते हैं नजर। rakhi sawant काफी समय से चर्चा में है और वजह है उनकी शादी। यही वजह है कि राखी Big Boss 14 के घर में सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनी हुई है। राखी हर किसी को एंटरटेन तो करती हैं और बिग बॉस हाउस में राखी अपनी शादी को लेकर कई बार बात करती हुई भी नजर आई हैं। लेकिन अब एक नया प्रोमो सामने आया है जिसमें राखी ने बताया कि उनके पति रितेश ने उन्हें धोखा दिया है। रितेश पहले से ही शादीशुदा हैं। प्रोमो में राखी राहुल को रोते हुए बताती हैं कि मेरा पति शादीशुदा है, उसने मुझे बताया नहीं था, मैं कितना दर्द सहूं, उसका एक बच्चा भी है। बता दें इससे पहले भी राखी देवोलीना से बात करते हुए इमोशनल हो जाती हैं। राखी शो में पहले भी बता चुकी हैं कि उनका पति शादी के तुरंत बाद ही छोड़कर उन्हें चला गया था और अब तक एक बार भी नहीं आया है। रितेश ने राखी को 5 बार तलाक की धमकी भी दी है। Kisan Andolan पर सियासत चरम पर चल रही है। इसी बीच अब Kisan Andolan का अंतर्राष्ट्रीयकरण हो चुका है। अब कई बड़े सेलेब्स भी इस पर रिएक्ट कर रहे हैं। इसी लिस्ट में Pop singer Rihana का नाम भी जुड़ गया है। Rihana ने ट्वीट कर Kisan Andolan पर चर्चा की बात कही थी। उन्होंने कहा था कि कोई भी इस मुद्दे पर बात क्यों नहीं कर रहा। सिंगर की तरफ से किया गया वो ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसके बाद Kangana Ranaut ने भी इस पर एक रिएक्ट करते हुए रिहाना को मुंह तोड़ जवाब दे दिया। एक तरफ कंगना ने आंदोलन कर रहे लोगों को आतंकवादी बता दिया, वहीं रिहाना जैसे सिंगर पर अपने देश को ही बेचने का आरोप भी लगा दिया। साल 2021 की मेगा बजट फिल्म AADI PURUSH के सेट पर आग लगने से हड़कंप मच गया है। फिल्म की शूटिंग के पहले ही दिन हुए इस हादसे के बाद हर तरफ अफरा तफरी मच गई। आग को हालांकि काबू कर लिया गया, लेकिन इससे पहले फिल्म का सेट पूरी तरह जलकर खाक हो गया था। फिल्म के निर्देशक OM Raut ने बताया कि आग के दौरान सुरक्षा के पर्याप्त इंतजाम होने के चलते सेट पर मौजूद सभी लोग सुरक्षित हैं। बता दें फिल्म में प्रभास और सैफ अली खान जैसे अभिनेता काम कर रहे हैं। हालांकि घटना के दौरान सैफ और प्रभास सेट पर मौजूद नहीं थे। Drugs केस में जांच एजेंसी को एक बार फिर से बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। सुशांत के दोस्त और असिस्टेंट डायरेक्टर ऋषिकेश पवार को गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि जनवरी 8 से ही NCB ऋषिकेश की तलाश में थी। उन पर सुशांत सिंह राजपूत को Drugs सप्लाई करने का आरोप था। एक्टर के यहां काम करने वाले दीपेश सावंत ने ही पूछताछ के दौरान ऋषिकेश पवार का नाम कई बार लिया था। ऐसे में पिछले साल सितंबर के महीने में ऋषिकेश पवार से सवाल जवाब भी किए गए थे। बाद में ऋषिकेश ने गिरफ्तारी से बचने के लिए दांवपेच भी खेले, लेकिन उसे किसी भी तरह से राहत नहीं मिली।
Karan Jauhar की मल्टी स्टारर फिल्म Takht एक बार फिर खबरों में आ गई है। हाल ही में फिल्म को लेकर एक चौंकाने वाली खबर सामने आई है। खबर के मुताबिक करण ने Takht को बंद करने का फैसला कर लिया है। रिपोर्ट्स की माने तो Karan Jauhar को ये फैसला कई कारणों की वजह से लेना पड़ा। ये एक महंगी फिल्म है और इसका बजट भी 250 से 300 करोड़ रुपए है और हर प्रोड्यूसर की तरह Karan Jauhar को भी कोविड 19 के चलते नुकसान सहना पड़ा है। इसके अलावा उनकी और भी कई फिल्में लाइनअप है। इसी वजह से करण ने Takht को बंद करने का मन बना लिया है। लेकिन अब फिल्म बंद होने के बाद खबरों पर खुद Karan Jauhar ने चुप्पी तोड़ी है और रिएक्ट किया है। करण ने कहा कि Takht को सिर्फ आगे बढ़ाया गया है, बंद नहीं किया गया। अक्सर कहा जाता है कि जोड़ियां स्वर्ग में बनाई जाती हैं और ऐसी ही एक जोड़ी है रितेश देशमुख और Genelia Dsouza की, जो अपनी शादी की आज 8वीं सालगिरह मना रही है। इसमें कोई शक नहीं है कि वो अपने जीवन के हर पल का आनंद एक साथ ले रहे हैं। रितेश और जेनेलिया साल 2002 में अपनी पहली फिल्म तुझे मेरी कसम के सेट पर एक दूसरे से पहली बार मिले और उसके बाद एक दूसरे को डेट करने लगे थे। लगभग एक दशक तक डेट करने के बाद दोनों ने शादी कर ली थी। Bollywood gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो कमेंट करके जरूर बताएं और हमारी सभी वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।